तो स्वाकते दोस्तों एको नई वीडियो में, तो आज की वीडियो में बात करने वाले हैं भाई UGW से रिकार्डिंग ली, तो वीडियो को सुर से लेकर एंड तक जरूर देखना और अगर आप चैनल पे नए हो तो बहुत सस्क्राइब जरूर कर देना, वाज की वीडियो म अनॉस्मेंट आज से दो साल पहले होई थी और दो साल के बाद गेम यहां से यहां तक पहुचा है, तो दो साल गेम को अल्रेडी हो चुके हैं लेकिन अभी भी यह गेम जो है वह जो बहुत बीटा में चल रहा है, और बीटा के बाद आएगा बही ओपन बीटा उसके बताया भी था कि क्या-क्या जो है UGW के इस वाले टेस्स में तुम्हें देखने को मिलेगा, और बही काफी सारे अच्छे अच्छे इंप्रूमेंट भी इनों ने इसके अंदर किये थे, लेकिन उस वीडियो में मैंने तुमको एक बात बोली थी, तो वह एक बात मैंने यह बात बेटा हो था उसमें बहुत सारे लोगो ऑगरण में प्रॉलम आ रहिए थी सब उनको प्रॉलम आ रही थी मैच भगरण भी जोई नहीं नाई कर पा रहे थे,Lag और बहुत सारी लोग बोल रहे थे कि पहले वाला जो बीटा था। उससे भाई बिकार यह जो लास वाला बिटा इन्होंने दिया है वो है तो इन्होंने काफी सारे अफडेट तो गेम के अंदर पुश कर दिये लेकिन भाई आप्टिमाइजेशन की जो है ऐसी तैसी कर दी तो मैं भाई उमीद करूँगा कि जो इनका अगला बिटा आएगा उसके अंदर यह यह सारी चीजे फिक्स कर देंगे तो बात कर लेते हैं रैम की कि बाई यह कितने जीबी रैम वाले डिवाइस में चल जाएगा इसली जिसके लिए तुमने वीडियो को क्लिक किया है तो सब 50% रैम यूज़ कर लेता है इसी तरह से इंडस भी यूज़ करता है वह भी 7,800,900 MB के आसपास आपकी रैम यूज़ करता है बहले आपके डिवाइस में जीतनी मरजी रैम हो में चीज़ों है वह यहाँ पर प्रसेसर तो अगर मैं तुम्हें बता हूँ कि मैंने यह गेम लो वालों की यह कौन से वाले लो एंड डिवाइस के अंदर चलेगा तो अगर तुमने डिवाइस लिया भाई 2017 के आसपास मतलब उसी एयर में लॉंच हुआ वह अगर कोई तुमने डिवाइस लिया ऐसा निया कि 2017 में तुमने कोई 2015 लिया 2017 में जो latest model था भाई मोबाईल का आपके डिवाइस में चल जाएगा प्रसेसर की बात करो तो यार आपको आपको सने ड्रागन 600 प्लस चाहिए वैसे ओफिशली तो इन्होंने कुछ बोला नहीं है कि आपको यह वाले डिवाइस चाहिए या फिर इतना प्रसेसर चाहिए क्योंकि अभी गेम बहुत सारे अप्टिमाइजेशन की अगर डिवलपर अपनी तरफ से अप्टिमाइजेशन करेंगे गेम को तो आपके 2GB RAM के डिवाइस में 600 प्लस के प्रसेसर में भी बहुत अच्छा चल जाएगा तो UGW के बैटर रोयाल का जो कॉंसेप्ट है वो थोड़ा अला कॉंसेप्ट है और मुझे अच्छा भी लगता है यहाँ पर असा निया कि उतरो तुम मारो यहाँ पर देखो गैंग वाला कॉंसेप्ट है तुमारे पास दो गैंग है और आने वाले फिचर के टाइम में उन गैंग के अंदर कुछ मेंबर वगरा भी एड़ होंगे तो कुछ इस तरह से इनका आउट वाला स्क्रीन शेक वाला और फिचर में आने वाले टाइम में और भी बहुत सारे अपडेट देखने को मिलेंगे तो इस तरह की अगर यूनिक चीज़े गेम के अंदर करते रहे तो यह गेम डेफिनेटली काफी अच्छा चलेगा लेकिन यहाँ पर कैच आजाता है वर यह है कि अगर इनको गेम में ऐसे फिचर लाने के साथ बहु है इनको गेम को ऑप्टिमाइज भी पर यह करना पड़ेगा क्योंकि अगर दीरे इस तरह के वगर अड़ करते रहेंगे गेम में और अगर उसको उप्टिमाइज नहीं करेंगे तो जिनके बाद भी 2GB, 4GB RAM लोग भाई इसको ट्राइ नहीं कर पाएंगे या फिर खेलेंगे भी तो उनको भाई एपस ड्रॉप अगरा भी देखने को मिल सकते हैं तो किसी भी गेम के लिए अप्टिमाइजेशन बहुत जरूरी है डेल्टा फोर्स की बात करें नेक्स लेवल उप्टिमाइजेशन है लो एंज प्रोसेसर में भी तुम उसको चला सकते हैं वह एक रिविलूशनरी गेम है उसके बारे में फिर किसी वीडियो हम बात करेंगे लेकिन वह UGW का कंटेंट और जिस तरह से यह लोग फीचर वगरे अड़ करें वह काफी जादा बढ़ी है तो अगर UGW उप्टिमाइजेशन वगरे ध्यान देता है तो इनका ग्रो करना भी बहुत असान है उसका एक रिजन भी है क्योंकि देखो इसको एक इंडियन स्ट वह इनका यू आई अगर इनके तुम यू आई देखो के तो उमके सलगेगा कोई RPG गेम है तो भही मुझे ऐसा लगता है कि इनको यू आई जो है पर काम करना पड़ेगा जो इनके गेम के पोस्टर बगर आते उनको भी इंप्रूब करना पड़ेगा यू आई को भी इंप UGW का तुम्हें Android वर्जन देखने को मिल जाएगा लेकिन UGW का iOS वर्जन की अभी कोई भी information नहीं है मेरे इनके official से भी बात हुती तो उन्होंना भी मुझे बोला कि इसके regarding ली कोई भी information नहीं है अब अगर इसका iOS वर्जन नहीं आएगा तो कहीं भाई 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 लाइड ना बन जाए क्योंकि उसका भी iOS वर्जन नहीं है तो देखो ये चीज इनको solve करनी चाहिए और जल्दी इनको iOS वर्जन उसके बारे में भी बात कर लेनी चाहिए तो अब बात कर लेते कि क्या ये गेम चलेगा या नहीं चलेगा तो देखो ये गेम डिपेंड करता है तीन चीजों के उपर मेरे साफ से जो मुझे लगता है सबसे पहला जो है इनको वाईडर ओडियंस को टार्गेड करना पड़ेगा भले ही वो low-end device वाली हो भले ही वो high-end device वाली हो भले ही वो worldwide audience हो तो इनको सबको attract करना पड़ेगा अपनी गेम की तरफ और वो क्या ये कैसे attract कर सकते है गेम को अच्छे से optimize करके क्योंकि देखो सबसे main point यह ही है आपका गेम जितना अच्छा हो जितने अच्छा हो जितने कि गेम खिलते हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि इनको भाई low-end device वालों को भी target करना चाहिए और उसके साबस अपने game को optimize करना चाहिए new state ने ऐसा जरूर किया था लेकिन भाई वो इस चीज में fail होगे और इसी reason की वज़े से जो है new state low-end device में चलता नहीं है और जिनके पास high-end device है जो नेक्स-level graphic game के अंदर चाह रहे थे वो भी परिशान है और जिनके phone में नहीं चल रहा है new state वो भी परिशान है तो इस चीज जो है बहुत जादा important हो जाता है क्योंकि तुमको पता है BGMI इंडिया में वही e-sports है और वही e-sports का करता धरता है तो मुझे ऐसा लगता है कि बहुत सारे लोग इंडिया में e-sports का अंदर जाना चाहते हैं और वो नई जो है game की तलाश कर रहे हैं कि कौन सा game उनको मौक इंडिया में लिमिटेड नहीं रखना चाहिए इनको इस गेम को वर्डवाइड भी लॉंच करना चाहिए और वर्डवाइड स्टेंडर के हिसाब से इनको अपना game जो optimize करना चाहिए उसके अंदर ने मैप अगर लेकर आने चाहिए क्योंकि अगर धंतारा की बात करें जो उसके अंदर अगर बात करें तो 90% तो इंडियां टची है उसके अंदर जोपनियां है सलम है इतना भी मत दिखाओ थोड़ा वहीं इंप्रूव करो मैप को तो मैं इनको पहले सी बोल रहा था इंडिया तना गरीब भी नहीं कि तुम सलम वगरा भी दिखाते रहो सलम ठीक ह अच्छी चीज़ है लेकिन मुझे लगता है कि इस चीज़ को इनको इंप्रूव करना चाहिए क्योंकि अगर ये वर्ल्ड वाइड इस गेम को लांच करेंगे और वो लोग भी ऐसे सलम वाले एरिया में सलम भी है ये भी है तो देखेंगे तो थोड़ा इमेज जो है इंड नहीं जो भी तहल का मचा रहा है तो बात करेंते नेक्स बीटा टेस्टिंग है तो देखो नेक्स बीटा टेस्टिंग के अगर बात करूह तो अगर ये कुछ और गيम के अधर एड दर एड करते है जैसे इनका बात एक बीटा मुझ आरे तोический भीट करेंगे तो गोगो खेलने को मिलेंगे, तो वेट कर एक नए बज एपिसोड का किनों ने क्या का चेंजिस वगर की हैं, तो आज की वीडियो में इतना ही था, आई होप सो तुमको समझ में आ गया होगा कि रैम वगरा देखो मैंटर नहीं करता है, मैंटर करता है कि तुम्हारे ने उस गेम को उतना उप्टिमाइज किया है कि क्या वो तुम्हारे 2GB वाले डिवाइज में चले, तो जैसी इसका अगला बीटा आएगा तो मैं तुम्हें लो एंड डिवाइज में भी टेस्ट करके दिखाऊंगा, हाई एंड में भी दिखाऊंगा कि इस तरह से चल रहा तो आज की वीडियो में इतना ही था, तो मिलते नहीं वीडियो में तब तक के लिए टेक केर, बाबाई